नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज छप्पन वर्ष की महिला के हथेली का अध्ययन करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये घर पर है, आगे ये जानना चाहती हैं कि आगे का जीवन कैसा रहेगा, व्यापार भी कुछ करने की इच्छा है तो क्या स्थितियाँ दिख रही हैं, भाग्य गड़बड़ है क्या या फिर अच्छा है, क्या आगे व्यापार करने से कोई नुकसान होगा या फ़ायदा होगा, इस महत्वपूर्ण विषय पर जानना और जान लेना भी चाहिए, चूँकि अगर आप व्यापार करते हैं तो इसमें आपका इन्वेस्टमेंट कॉमन रहता है। अगर आप जान लेंगे कि आपको वो बेनिफिट देगा या नुकसान देगा तो आपके लिए बड़ा अच्छा रहेगा, बड़ा ज़रूरी भी रहेगा। तो वही कुछ इनको जानना है, तो आप बिल्कुल चिंता ना करें, आपके क्वेश्चंस को मैंने सुन लिया है, अब बताने का कोशिश करूंगा। जो भी आपके हाथ पर पॉजिटिविटी होगी, जो भी आपके हाथ पर नेगेटिविटी होगी, उस विषय पर विचार करेंगे। उसके पहले एक महत्वपूर्ण बात मैं आपको बताना चाहूँगा। इनके हाथ पर ना, इनकी रेखाओं की बनावट से पहले इनकी जो हाथ की बनावट है ना, ये बड़ी ज़बरदस्त है, ये बड़ी चमत्कारी है। अब देखिए, इनका हाथ बहुत गद्देदार आपको दिख रहा होगा और बहुत ज़्यादा पतला भी दिख रहा होगा इनका स्किन। और जब आप अपने हाथ को प्रेस करती होंगी तो काफ़ी ज़्यादा आपको फ्लफी महसूस होता होगा। तो इसका अर्थ है कि ऐसे व्यक्ति कुछ करे अथवा ना करे, जातक का जीवन बड़ा कंफर्टेबिलिटी के साथ बीतता है, बड़ा कंफर्टेबिलिटी के साथ। तो कंफर्टेबल जीवन को लेके ये एक बड़ी अच्छी स्थिति है, बड़ी ज़बरदस्त चीज़ें हैं, वो तो मैं देख पा रहा हूँ आपके हाथ को लेके, समझ पा रहा हूँ। और लाइफ में कोई दिक्कत नहीं रहती, लाइफ में कोई परेशानी नहीं रहती, जीवन एकदम स्मूथनेस, एकदम स्मूथनेस के साथ बीतता है। ये तो सबसे बड़ी पॉजिटिविटी आपके हाथ से देख पा रहा हूँ कि जातक को ज़्यादा चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, जातक को ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, जातक को तनाव लेने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जातक के जीवन में एक स्मूथनेस, एक धैर्यता, एक फ्लो धन का वो बना रहता है। तो जिस भी व्यक्ति के हथेली गद्देदार अथवा कोमल हो, गद्देदार या कोमल हो, जातक के जीवन में विशेष कोई समस्या या कोई टेंशन नहीं होता है धन को लेकर। अब इसके बाद रेखाओं की बनावट क्या कहती है वो देख लीजिए आप। भाग्य रेखा बड़ी अच्छी रही है, आयु को नहीं भूलना है, छप्पन वर्ष की आयु है और छप्पन वर्ष की आयु से भाग्य रेखा ने साथ दिया है। इसके बीच में थोड़ी सी गड़बड़ थी, बहुत अच्छी भी नहीं बहुत खराब भी नहीं, बताऊंगा इसके विषय में। छप्पन वर्ष से भाग्य रेखा ने साथ दिया है, फिर ये जीवन के अंतिम समय तक साथ दे रही है।
तो छप्पन वर्ष की आयु के बाद भाग्य रेखा बेहतर स्थिति में है, अच्छी स्थिति में है, जातक के जीवन में तरक्की है, तो ये बहुत ही शानदार चिन्ह माना जाएगा या बहुत ही शानदार योग माना जाएगा। बुद्ध रेखा बड़ी ज़बरदस्त है, तो बुद्ध रेखा आपके हाथ पर बन रही है या फिर पहले से बनी हो, इससे मुझे मतलब नहीं है, लेकिन जो आपके प्रश्न थे इसके अकॉर्डिंगली बुद्ध रेखा का हाथ पर होना बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ज़रूरी है। अगर आपके हाथ पर बुद्ध रेखा होता है तो ये इंडिकेट करता है जातक के ज़िंदगी में व्यापार के योग, जातक व्यापार में कितना आगे बढ़ते हैं इस चीज़ को बताता है। तो बुद्ध रेखा जिस प्रकार की स्थिति ली हुई है, जिस प्रकार की आकृति के साथ है, ये बड़ी बड़ी शानदार है। तो आप अपने आप को व्यापार में जो इन्वॉल्व करना चाहते हैं, इंडल्ज करना चाहते हैं, वो बेशक कर सकते हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से कर सकती हैं। तो यहाँ पर ये इनके मूल प्रश्न थे। अब भाग्य का अच्छा होना बड़ा ज़रूरी है। अगर आपके हाथ पर भाग्य रेखा नहीं होगी तो आप व्यापार करके भी क्या करोगे, नुकसान ही लगेगा। लेकिन अगर आपके हाथ पर भाग्य रेखा होगी तो व्यापार करने के बाद आपको फायदा आएगा। कोई भी कार्य, कोई भी व्यापार, कोई भी काम भाग्य रेखा अच्छा होने के बाद अच्छा प्रगति और तरक्की देता है। तो आपके हाथ पर भाग्य रेखा बड़ी अच्छी दिख रही है छप्पनवें वर्ष की आयु से, और बुद्ध रेखा तो बड़ी अच्छी है ही, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। इसके उपरांत सूर्य रेखा भी बड़ी अच्छी है लगभग चालीस के बाद, तो और कुछ ट्रायंगल्स के साथ भी हैं जातक के जीवन में, चाहे वो पचास वर्ष के हों, पचपन वर्ष के हों या फिर साठ वर्ष के हों, मैटर नहीं करता, मैटर करता है स्थितियां, रेखाओं की बनावट। तो रेखाओं की बनावट बड़ी अच्छी है, तो बड़े पॉजिटिव इंटेंट के साथ, बड़ी पॉजिटिव वाइब्स के साथ आप काम करें, आगे बढ़ें, आपको तरक्की मिलेगी। तो ये तो थी पॉजिटिविटी। अब हम बात करते हैं नेगेटिव चीज़ की तरफ, क्योंकि नेगेटिव चीज़ भी हाथ पर होता है, उसको भी हम समझ ले तो बेहतर रहेगा। नेगेटिविटी में छत्तीस से लेकर पचपन के बीच में ना समय कुछ ऐसे रहे हैं, फ़ायदा हुआ है, नुकसान हुआ है, पैसे आए हैं, गए हैं, इस प्रकार की स्थितियां बनी रही हैं आपके जीवन पर। मूल रूप से इस प्रकार की स्थितियाँ आपके जीवन पर बनी रही हैं, चूंकि इस समय भाग्य रेखा का अभाव था। और अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर भाग्य रेखा का अभाव हो जाए तो ये जो समस्या रहती है ये तो जातक को देखनी पड़ती है, ये जो परेशानी रहती है तो देखनी पड़ती है, ऊपर नीचे समय तो देखना पड़ता है। तो ये जो मूल समय था, जिस समय का मैं बात कर रहा हूँ, विचार कर रहा हूँ, बता रहा हूँ, ये आपके लिए तकलीफ दे रहा होगा। इसके बाद अगर मैं देखूँ तो बृहस्पति का यहाँ से दबाव क्या बताता है, पारिवारिक समस्या है, कार्य क्षेत्र को बढ़ा पाने में दिक्कत। तभी तो आज आप छप्पन वर्ष की आयु में एस्टेब्लिश्ड एस्टेब्लिशमेंट का नहीं, आप कुछ करने का सोच रही हैं। तो कहीं ना कहीं बृहस्पति का एक इम्पैक्ट आपके जीवन पर पड़ा है, एक नेगेटिव इम्पैक्ट आपके जीवन पर पड़ा है। अब कुछ लोग मेरे से प्रश्न करते हैं, गुरुजी आप सबके हाथ में बृहस्पति को देख के गड़बड़ कह देते हैं, तो क्या सबकी बृहस्पति गड़बड़ है? देखिए आप कंसेप्ट को समझिए, किसी भी रास्ते, किसी भी जगह पर जाने का तीन चार रास्ता होता है। तो पामिस्ट्री से क्या होता है ना, भले ही आपका महादशा राहु का क्यों ना हो, भले ही आपका महादशा बृहस्पति का क्यों ना हो, भले ही शुक्र का क्यों ना हो, भले ही सूर्य का क्यों ना हो, भले ही आपका सूर्य ही गड़बड़ क्यों ना हो, लेकिन वो इम्पैक्ट बृहस्पति पर दिखेगा कि आपका प्रारंभिक समय गड़बड़ था। तो ये देखने का एक तरीका है, बृहस्पति गड़बड़ नहीं है इस केस में।
हाँ, थोड़ा बृहस्पति गड़बड़ कब होता है? जब पूरा फ्लैट हो, जैसे इनका पूरा फ्लैट के श्रेणी में है, तो ये बृहस्पति गड़बड़ जरूर है। इसमें बृहस्पति पर भी इम्पैक्ट है और बहुत खराब इम्पैक्ट है। तो यहाँ पर इनके जीवन में ये एक समस्या का बात था, तो इसके लिए भी कुछ उपाय मैं दूंगा। चलो जी, ये तो हो गई पॉजिटिविटी, नेगेटिविटी। अभी इनके जीवन रेखा से आगे के लाइफ को हम क्लियर करते हैं। तो यहाँ पर आ गया ये माइंड रेखा, ये जीवन रेखा इंडिपेंडेंट रहे बचपन से ही, कुछ प्रगति की रेखा थी, तो चलो दिक्कतों के बाद भी आपने जीवन को अच्छे तरीके से जिया है, चूंकि हथेली भी गद्देदार थी और स्थितियां भी अब बड़ी अच्छी थी प्रोग्रेस लाइन की। बीस इक्कीस वर्ष में एक आपके प्रोग्रेस तरक्की का योग थे, फिर एक तेईस वर्ष में थे, फिर जीवन रेखा ठीक थी, एक अट्ठाईस तीस में था, फिर एक चौंतीस वर्ष के आसपास था, फिर लगभग एक बयालीस में था, फिर एक पैंतालीस में था। पैंतालीस के बाद भी कुछ एक बड़ी यात्रा के योग बने थे लगभग पचास वर्ष के आसपास। उसके बाद अगर मैं देख लूँ, उसके बाद भी ज़बरदस्त आपकी जीवन रेखा एक और तरक्की का योग, एक या फिर कह लो एक और यात्रा का योग लगभग साठ वर्ष के आसपास है। आगे भी जीवन रेखा बड़ी बेहतर स्थिति में है, कुछ ट्रायंगल्स के साथ है। इस प्रकार का त्रिभुज चिन्ह हो तो ये इंडिकेट करता है कि कुछ बल्क में पैसे आने के योग है और उसी उसी डायरेक्शन में आप चल भी रही हैं कि आप कोई व्यापार करना चाहती हैं, धन कमाना चाहती हैं, तो चांसेस भी उसी हिसाब से आपके हाथ पर बन रहे हैं। मंगल रेखा बड़ी अच्छी है, तो इस प्रकार की मंगल रेखा हो तो फिर क्या चाहिए, बचाव की रेखा होती है। इतनी अच्छी मंगल रेखा बहुत कम लोगों के हाथ पर दिखती है। लग्जूरियस लाइफ के योग बने वो तो रहेगा। थोड़ा स्ट्रेस भी था इस केस में, थोड़ा पारिवारिक, थोड़ा मानसिक तनाव भी रहता है। मनी मैनेजमेंट की रेखा भी बड़ी अच्छी है, जातक को जब पैसे की आवश्यकता पड़ती है वो भी आ जाता है। शुक्र मंगल प्रबल है तो कंफर्टेबल लाइफ रहेगी। यहाँ पर स्क्वायर पाम है, तो ये इंडिकेट करता है कि जातक बड़े महत्वाकांक्षी अपने जीवन पर आगे बढ़ना चाहते हैं और मेहनत करके आगे बढ़ना चाहते हैं। अगर मैं आगे देख लूँ तो एक ज़बरदस्त थंब है, स्ट्रांग इच्छा शक्ति है, थोड़ी घबराहट के योग ज़रूर है, थोड़ा घबराहट इस केस में रहता है। बाकी यवा आकृति जब भी सपोर्ट चाहिए मिल जाएगा। डिजायर्स के बड़े अच्छे लाइन है तो बड़े महत्वाकांक्षी हैं आप, और बढ़िया थंब है तो व्यक्तित्व भी शानदार होता है। समझदारी का लोग काफ़ी अच्छी है, समझदार प्रवृत्ति की है, फिंगर पर खड़ी रेखा है, दिल की बड़ी अच्छी है, दिल में कोई किंतु परंतु नहीं, किसी के लिए नहीं, थोड़े इंट्रोवर्ट है, सबसे घुलना मिलना पसंद नहीं होता। बाकी अटेंड करिए, अच्छी धार्मिक आस्था है। सैटर्न फिंगर लंबी है तो मेहनती है, सूर्य फिंगर हिम्मत को बता रही है, बुध फिंगर फर्स्ट फलेंस तक है तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज भी बहुत प्रबल होता है, वाक पटुता में भी कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से दबाव है, वही मैं कह रहा हूँ, इसका उपाय करना होगा। बाकी परोपकारी रेखा है, सबके लिए करना चाहती है। माइंड रेखा बड़ी ज़बरदस्त है, दिमाग की तेज़ है। हृदय रेखा पर समान भावुकता, आगे की हृदय रेखा भी बढ़िया है। विष्णु योग का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करती है, बैलेंस अच्छा है, दिल दिमाग की तंदुरुस्त है। यहाँ से दबाव है तो काफ़ी मेहनती है। जीवन के अंतिम समय तक भाग्य रेखा तो है, ये भाग्य रेखा का साथ तो आपको बेहतर तरीके से मिल जाएगा। आगे भी दो तीन ब्रांचेस के साथ हैं तो आप बेशक शुरू करें कुछ। लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छा है, समझदार है, गजब की सूर्य रेखा लगभग 45 वर्ष के बाद सक्रिय मान लो, कुछ ट्रायंगल्स हैं जो प्रॉपर्टी का योग कोई बता रहा है तो उसका भी साथ आपको मिलेगा। उसके बाद देखा जाए तो यहाँ पर बुध पर खड़ी रेखा है, दिमाग बहुत तेज है, सन मरकरी अच्छी है तो बुद्धि वेग से कार्य करते हैं। दोनों मंगल बढ़िया है तो एनर्जेटिक है, मंगल अच्छा हो तो पराक्रमी तो है ही, तभी तो आज पचपन छप्पन वर्ष की आयु में भी काम के लिए आप पूछ रही हैं, काम के लिए जानना चाह रही हैं। चंद्रमा बढ़िया है तो लोगों से जुड़ा हुआ कार्य, खाने पीने से जुड़ा हुआ कार्य आप बेशक कर सकती हैं। भाग्य रेखा बड़ी बेहतर स्थिति में है, बुद्ध रेखा बड़ी शानदार है। इस प्रकार की बुद्ध रेखा हो तो फिर परेशानी नहीं होती, जीवन पर तनाव नहीं होता और मूल रूप से छप्पन वर्ष के बाद की आपकी ज़िंदगी अच्छी है, पहले की कैसी रही क्या फर्क पड़ता है। अब इनके ये था इनके तरीके का पूर्णतः विश्लेषण। अभी अगर आपको व्यक्तिगत रूप से हस्त रेखा दिखाना और सही जानकारी प्राप्त करना है तो हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल, में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।